राहुल को आगया गुसा बोलते बोलते मीडिया पर बरस पड़े राहुल गांधी राहुल गांधी को गुसा क्यों आया वहां मापको बताएंगे पहली ये तस्वीरी देखे कि कैसे लोकसभा में नीता प्रतिपक्ष और राई बरेली से कॉंग्रेस सांसद राहुल गांधी हाथ रस पहुँचकर हाथ थामते हैं भगदर के पीडितों का दिलाते हैं दिलासा की मिलेगा इंसाफ लड़ेंगे राहुल डटेंगे राहुल इंसाफ के लिए सड़क से सदन तक हाथ रस के ग्रीन पार्क में करीब 20 मिनिट तक किनपीडितों से मलाकात के बाद जब राहुल बाहर निकलते हैं तो मीडिया से मुखातिब होते हैं वो हाथरस घटना पर बोल रहे होते हैं, इसी दोरान जब मुआपजी कुलेकर सीयम्योगी से वो बड़ी मांग कर रहे होते हैं, तो कुछ ऐसा होता है कि फट पड़ते हैं राहूल गांधी। जवाब देने पर जाएं इस समय इनको ज़रूरत है, अब आपने छे महीने बाद दिया, एक साल बाद दिया, डिले किया, उससे किसी का फाइदा नहीं है, आप मुझे सवाल पूछते हो, जवाब खातम निकरने देते हो, तो आपने सवाल पूछा है, तो जिसने सवाल मौझे और जितना छिद्धिया जा सकता है, दिल कोल डिल कर दें परिवार वालों के बारे में, वंके बच्चों के बारे मैं, इमकी कैसे थे, क्या करते थे, तो वैसी बात हुआ है, उनौने कहा की प्रशासन की कमें है, उननोंने कहा कि जो अर्रीज़्वन्ट वहाँ पू पर बहुत दुख में हैं शौक में हैं तो ऐसी सिचुएशन में मैं मतलब उनकी जो स्थिति है उनकी सिचुएशन है उसको समझने की खुशुश करें तो बाबा पर कारवाई के सवाल पर एक बार राहूल गांधी गुस्सा हो जाते हैं कि वो मुआपजे की बात कर रहे हैं उन्हीं टोका क्यों जा रहा है फिर वो अपनी बात भी कम्प्रीट करते हैं जिसके बाद फिर से उनसे बाबा पर F.I.R. और पीडित परिवारों को लेकर सवाल होता है तो परिवार पर तो बोलते हैं कि वहाँ प्रिशासन की कमी थी जो इंतिजान प्रिशासन को करना चाहिए था वो नहीं था लेकिन बाबा के सवाल को टाल जाते हैं पीछे पीछे मीडिया बाबा बाबा चलाती रहती है उधर राहूल गांधी हाथ जोड़ कर चलते बनते हैं वैसे राहूल गांधी के हाथ रस दोरे उनके बयान और उनके गुस्से पर आप क्या कहेंगे कॉमेंट बॉक्स में अपनी राए ज़रूर रखिए Bureau Report यूपितक